चर्चा में जस्टिस BV Nagarathna, दो बड़े फैसलों पर अलग राय से चर्चा में नाम। जानिए कौन है जस्टिस BV Nagarathna. बीते दो दिनों में दो बड़े फैसले आए हैं। पहला फैसला 2016 की नोटबंदी पर, तो दूसरा फैसला मंत्री, सांसद, विधायकों की अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता की सीमा तय करने के संबंध में। यह दोनों ही फैसले काफी चर्चित रहे, लेकिन इन दोनों ही फैसलों से ज्यादा चर्चित रही वो जज जिन्होंने दोनों ही फैसलों में बेंच के अन्य जजों से अलग राय रखी। जी हां, BV Nagarathna अपनी राय की वजह से इन दिनों काफी चर्चा में हैं। जानते हैं कि आखिर कौन है जस्टिस BV Nagarathna. 1987 से करियर की शुरुआत। जस्टिस BV Nagarathna ने लॉ करियर की शुरुआत बेंगलुरु में एक वकील के रूप में की थी। 2008 में कर्नाटक हाईकोर्ट में एक अतिरिक्त न्यायाधीश के रूप में उनकी नियुक्ति हुई। 2021 में Supreme Court की कॉलेजियम की लिस्ट में उनका नाम भी शामिल था। इसके बाद BV Nagarathna supreme court की जस्टिस बनी। पिता रहे Supreme Court के chief justice. Justice BV Nagarathna के पिता ES Venkataramaiah supreme court के भी चीफ जस्टिस रहे। 1989 में लगभग 6 महीने के लिए वे CJI रहे। दो फैसलों पर अलग राय। जस्टिस BV Nagarathna ने नोटबंदी के फैसले पर अपनी अलग राय रखी। उन्होंने 24 घंटे के अंदर नोटबंदी के फैसले पर सवाल खड़ा किया। नेताओं की अभिव्यक्ति की आज़ादी की सीमा पर भी उनकी राय बाकी जजों से अलग रही। इस संबंध में उन्होंने पार्टियों को गाइडलाइन बनाने की राय रखी। पहले भी अलग फैसले दे चुकी हैं। साल 2017 में केंद्र के एक फैसले को उन्होंने रद्द किया था। 2012 में केंद्र को ब्रॉडकास्ट मीडिया को रेगुलेट करने का निर्देश जस्टिस BV रत्ना की तरफ से दिया गया था। वहीं मंदिर से संबंधित एक मामले का फैसला सुनाते हुए उन्होंने कहा कि मंदिर कर्मचारी ग्रेच्युटी के हकदार नहीं हैं। बहरहाल कानून के कई जानकार कहते हैं कि नागरत्ना भारत की पहली महिला प्रधान न्यायाधीश बन सकती हैं। अगर केंद्र सरकार जस्टिस नागरत्ना के नाम को मंजूरी दे देती है तो वह 2027 में CJI बनेंगी।